नमस्कार दोस्तों, मैं कृष्णमूर्ति आप सभी का स्वागत करता हूं Learning Mirror यूट्यूब चैनल में। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया था, मैं आपको सारे ईटीएफ का लिस्ट दूंगा और उसमें ट्रेड क्या कर कैसे करते हैं और उसमें Trading करने से पहले क्या क्या ध्यान रखें वो सब कुछ बताऊंगा आज। तो ये वीडियो देखते रहे, वीडियो अच्छा लगे कृपया लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और शेयर कर दें। और दोस्तों मैं नाइट को एट पी एम लाइव आता हूँ, कोई भी सवाल हो, आप कोई भी क्वेश्चन हो वहाँ पे आके आप पूछ सकते हैं मेरे से। लास्ट वीडियो में मैंने बताया हुआ है कि ईटीएफ क्या होता है, आप कैसे जो है फंडामेंटल Stocks ईटीएफ में फाइंड कर सकते हैं और ईटीएफ के बेनिफिट क्या है, वो जाके आप वीडियो देख लें। मैं इस वीडियो के एंड में भी उसका लिंक डाल दूंगा, आप देख लेना। यहाँ पे दोस्तों देखिए जो मैंने ईटीएफ का लिस्ट सेलेक्ट किया हुआ है वहाँ पे ये जो है एनपीसी, ये सीपेक का बॉन्ड फंड है, तो ये 24 जो है वो एक्सपायरी है। ये जो 24 है वो ईयर है, एंड ईयर है, तो मतलब 2024 तक जो है ये बॉन्ड फंड जो है आपको रिटर्न देगी। इसके बाद है निफ्टी का ईटीएफ गिल्ट फंड है। दोस्तों एक बात ध्यान रखें, गिल्ट फंड जो होता है वो लॉन्ग टर्म बॉन्ड फंड होता है, वहां पे आपको जो भी रिटर्न दिया बोला गया है वो रिटर्न पे आपको इंटरेस्ट मिलेगा, ठीक है। अगर आप Trading करते हो, मान लो आप, क्योंकि क्योंकि हर बॉन्ड फंड जो है Stock Market में लिस्टेड होता है, तो आप उसको, अगर आपका बॉन्ड फंड लॉक इन नहीं है तो आप उसको सेल कर सकते हो Stock Market में आसानी से। तो यहाँ पे देखो 22.37 है। मान लो इंटरेस्ट रेट गिरता है इन फ्यूचर तो इसका प्राइस बढ़ेगा, इन फ्यूचर अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ता है तो इसका प्राइस गिर जाएगा। लेकिन आप ध्यान रखें, आपको जो भी प्रॉमिस किया गया है बॉन्ड फंड पे, लॉन्ग टर्म गिल्ट फंड पे, कि मान लो सिक्स परसेंट आपको मिलेगा अगले बीस साल तक, तो बीस साल तक आप होल्ड करोगे तो ट्वेंटी सिक्स परसेंट जो है आपको मिल जाएगा, उसकी आप चिंता मत करें, ठीक है। लेकिन आपको शॉर्ट टर्म में फ्लक्चुएशन देखने को मिलेगा, बॉन्ड इंटरेस्ट रेट राइज होगा इसका प्राइस फॉल होगा, इंटरेस्ट रेट डाउन होगा इसका प्राइस राइज होगा, आप बाई सेल कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं बताऊंगा आपको, ये सीपीएसई ईटीएफ हो गया, आप जानते हैं। ये भारत 22 ईटीएफ है, वो भी आप जानते हैं। ये जो है निपॉन का ईटीएफ सेंसेक्स है, सेंसेक्स यहाँ पे देख लेंगे। यहाँ पे दोस्तों देखें एनएससी और बीएसई है, जो भी सेंसेक्स का प्रोडक्ट होगा वो बीएसई पे होगा, जो भी निफ्टी का प्रोडक्ट होगा वो एनएससी पे होगा। दो एक्सचेंज है इंडिया में, एनएससी और बीएसई, कंफ्यूज नहीं होंगे। यहाँ पे देखिए निफ्टी सेंसेक्स 150 का ईटीएफ है ये। यहाँ पे निफ्टी मिड कैप 150 का ईटीएफ है। ये निफ्टी आईटी, यहाँ पे जो सेक्टोरियल इंडेक्स है, इसमें जो भी आईटी के Stocks है सारे वाले वो आपको यहाँ मिल जाएंगे। ये इंफ्रा बीज, जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर में Stocks है वो यहाँ मिल जाएंगे आपको। जूनियर बीज, जो भी निफ्टी नेक्स्ट 50 के Stocks हैं सारे आपको यहाँ मिल जाएंगे। पीएसयू बैंक, बैंक बीज, जो भी गवर्नमेंट बैंक है वो उसके सारे Stocks आपको पीएसयू बैंक बीज में मिल जाएंगे। दोस्तों ये सरिया बीज है, मतलब कोई कोई मुस्लिम क्या वो मानते हैं अपने धर्म को, ठीक है, उनके हिसाब से मान लो कोई जो लोन देती हो या फिर जो शराब बनाती हो, तंबाकू बनाती हो कंपनी, उसमें वो इन्वेस्ट नहीं करते, तो उनके लिए जो है सरिया बीज है ये, इसमें जो है ऐसी कम, ऐसी कंपनियां ऐड नहीं है जो शराब बनाती हो, तंबाकू बनाती हो या फिर जो लोन देती हो उससे सूद से पैसे कमाती हो, तो उनका जो भी मानता है उनके हिसाब से ये सरिया बीज बनाया गया है। अगर उनको इन्वेस्ट करना है तो इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं, सरिया बीज में ऐसे कोई Stocks नहीं होते। गोल्ड बीज आप समझ गए, गोल्ड ईटीएफ जो है, गोल्ड ईटीएफ आप गोल्ड बाई करते हैं ईटीएफ के फॉर्म में, वो है। बैंक बीज, इसमें सारे बैंक्स प्राइवेट और पब्लिक बैंक जो भी है, निफ्टी बैंक निफ्टी जो है उसका सारा Stocks आपको यहाँ मिल जाएगा। यहाँ पे निफ्टी 50 का जो भी सारा Stocks है निफ्टी बीज में मिल जाएगा आपको। यहाँ पे निफ्टी 100 के जो भी सारे Stocks है आपको यहाँ मिल जाएंगे। ये जो है आपका थीमेटिक थीम पे बेस्ड आपका ईटीएफ है निफ्टी कंजम्पशन, जिनको कंजम्पशन फंड में इन्वेस्ट करना है यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हैं। जो अच्छे डिविडेंड देने वाले Stocks हैं उनका जो है ईटीएफ आपको यहाँ मिल जाएगा। तो ये जो है सारे कोड आप ध्यान देख लेंगे, ये ये जो कोड है आपको सारे हर जगह सेम ही रहेगा। आप किसी भी प्लेटफॉर्म पर सर्च करोगे आपको यही कोड डालना है आपको, ठीक है। और आपको निफ्टी आईटी का ईटीएफ देखना है किसी भी प्लेटफॉर्म पर। मैं आपको Zerodha बता रहा हूँ, Zerodha जो है बहुत ही आसान प्लेटफॉर्म है, इसलिए मैं आपको यहाँ बता रहा हूँ। आप कोई भी प्लेटफॉर्म यूज करते हो, Upstox करते हो, कुछ भी यूज करते हो एक्स्ट्रा, आप जो है यही कोड डालेंगे N ETF IT। तो आपको जो है ये इंडेक्स फंड जो है आप नोट डाउन कर लें, इसमें आप इन्वेस्ट करते रहेंगे Long टर्म के लिए, आपको जो है बेनिफिट मिल जाएगा। ये जो सारे इंडेक्स फंड जो है Long टर्म के लिए बहुत अच्छे हैं और इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपका हॉरिजन Long टर्म के लिए है कम से कम फाइव ईयर्स के लिए, तो मान लो जितना नीचे आता है उतना अच्छा है आपके लिए। मान लो जितना स्टॉक प्राइस इसका नीचे आएगा आप उसको एक्यूमुलेट कर सकते हो Long टर्म के लिए। यहाँ पे आपको पता होगा इंडेक्स में जो भी Stocks होते हैं कम से कम आठ दस या बीस स्टॉक होते ही होते हैं, तो वो जो है आपको डाइवर्सिफाई हो जाएगा, सेक्टोरियल डाइवर्सिफिकेशन मिल जाएगा। सेक्टर फंड में जो है एक पर्टिकुलर सेक्टर का जो भी टॉप Stocks है वो आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका पूरा पूरा ईटीएफ जो आप ढूंढ रहे थे। यहाँ पे वॉच लिस्ट फोर में जो मेरा है, वॉच लिस्ट फोर में है, यहाँ पे है भारत बॉन्ड ईटीएफ। तो जिनको पता नहीं है भारत बॉन्ड ईटीएफ कोड क्या है, वो E double B E T F zero four twenty three, मतलब ये जो अप्रैल ट्वेंटी थ्री को इसका लास्ट एक्सपायरी है, फोर ट्वेंटी फाइव मतलब अप्रैल ट्वेंटी फाइव को इसका जो है लास्ट एक्सपायरी है, फोर थर्टी मतलब टू थाउजेंड थर्टी को जो है अप्रैल को इसका लास्ट एक्सपायरी है, और थर्टी वन मतलब अप्रैल थर्टी वन को जो है इस बॉन्ड फंड का लास्ट एक्सपायरी है। वो अगला आ, आगे वाला बॉन्ड फंड आ जाएगा, आप उसकी चिंता मत करें। यहाँ पे आपको जो भी रिटर्न प्रॉमिस किया हो गया होगा वो रिटर्न आपको मिलेगा। लेकिन मैं फिर से बोल रहा हूँ इंटरेस्ट रेट हाई होगा, इस बॉन्ड का फंड जो है रेट जो है यहाँ पे जो रेट दिख रहा है वो कम हो जाएगा। अगर इंटरेस्ट रेट कम होगा तो इसका प्राइस जो है आपको बढ़ जाएगा। लेकिन घबराना मत, आप ये मत सोचना कि मेरा जो बॉन्ड फंड का रेट कम हो गया तो मुझे लॉस हो गया है। शॉर्ट टर्म में लॉस है। आप मान लो 2023 तक होल्ड करते हो, आपको रिटर्न प्रॉमिस किया गया है 6.5% का, तो 6.5% ही मिलेगा, उसमें आपको एक रुपये भी कम नहीं मिलेंगे। लेकिन शॉर्ट टर्म में वॉलेटिलिटी देखने को मिलेगी, तो उससे आप घबराएंगे नहीं, आप जल्दीबाजी में बेचेंगे नहीं, कहीं से दूसरा न्यूज़ सुन के जो है आप इसको निकालना नहीं है आपको, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। अब आपको देखना कहाँ पे है, पोर्टफोलियो पे जाना है आपको। जो भी आपका होल्डिंग में स्टॉक होगा, जो भी आपने बाई किया होगा ईटीएफ, वो आपको नेक्स्ट डे यहाँ पे होल्डिंग में दिख जाएगा। तो मेरा देखें गोल्ड बीज है, फिलहाल के लिए भी गोल्ड बीज ही है। पोजीशंस में मैं अभी दिखाऊंगा, पोजीशंस यहाँ पे देखें अभी खाली है। जो भी आप इंट्राडे ट्रेड करते हैं या जो भी आप बाई सेल करते हैं सेम डे, वो आपको पोजीशंस में दिखता है। तो वो बताऊंगा कैसे होता है। होल्डिंग्स देख लें, होल्डिंग्स में जो है मेरा सिर्फ एक ही स्टॉक है। अगर मैं आज कुछ बाई करता हूँ तो कल जो है फिर मेरे होल्डिंग्स में दिखने लगेगा। यहाँ पे ऑर्डर बुक में क्या होता है, जो भी आपका ऑर्डर पेंडिंग है वो आपको दिख जाएगा। पेंडिंग ऑर्डर में जो भी अपने अपने मान लो लिमिट ऑर्डर लगाया हुआ है वो दिख जाएगा। एग्जीक्यूटेड ऑर्डर मतलब जो भी आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो गया है, बाय किया हो सेल किया हो, एग्जीक्यूट हो गया, वो आपको यहाँ पे दिख जाएगा। जीटीटी ऑर्डर मतलब क्या होता है, गुड टिल ट्रिगर, आपने ऑर्डर लगा दिया, एक साल के लिए वैलिड रहता है ये ऑर्डर, वो आपको यहाँ दिख जाएगा। यहाँ से मॉडिफाई कैंसिल कर सकते हो। बास्केट ऑर्डर मतलब आपको एक बार या दस पंद्रह स्टॉक बाय करने हैं तो बास्केट ऑर्डर में जो है आप स्टॉक एक बार में ही सारे स्टॉक का नाम पुट कर दो, एक बार में ही जो पूरे स्टॉक बाय या सेल कर सकते हो। तो ये बेनिफिट है बास्केट ऑर्डर का, समझ गए। यहाँ पे जाना है आपको, यहाँ पे दिख रहा होगा आपका प्रोफाइल, उस पर क्लिक करना है। यहाँ पे जो भी आपके फंड्स हैं फंड्स पे क्लिक करना है और जो भी फंड्स होगा आपको वो दिख जाएगा यहाँ पे, तो उससे आप Trading कर सकते हो। तो मैंने फिर से बैक जाता हूँ, फिर से जाता हूँ मैं यहाँ पे वॉच लिस्ट पे, वॉच लिस्ट पे गया, यहाँ पे गया वॉच लिस्ट 5 पे, ठीक है। अब जो मैं बता रहा हूँ वो ध्यान से सुनना, जो भी आप ETF में Trading करते हो, ठीक है। ये CPSE ETF हो गया, CPSE ETF हो गया ये वाला, ठीक है। मैं इस पर क्लिक करता हूँ, जैसे ही मैंने इस पर क्लिक किया यहाँ पे ऑप्शन आ गया बाई का और सेल का। आप इसको थोड़ा ऊपर कर लें, ड्रैग कर लें, थोड़ा ऊपर कर लें, यहाँ पे देखें आपको दिख रहा होगा मार्केट डेप्थ। तो जो भी आप ETF बाई सेल करते हैं वहाँ पे मार्केट डेप्थ देखना जरूरी है। क्यों बोलता हूँ, यहाँ पे देखें लिक्विडिटी किसको बोलते हैं, यहाँ पे बायर्स हैं सेलर्स हैं, मतलब आपको जो है लिक्विडिटी कोई कमी नहीं है। प्राइस कितना है 21.34, 21.34, मतलब कॉस्ट टू कॉस्ट प्राइस में ही जो बाइंग एंड सेलिंग के लिए जो है आपको बायर्स एंड सेलर्स मिल रहे हैं, मतलब इसमें लिक्विडिटी अच्छा है, इसमें आप मार्केट में बाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। यहाँ पे देखिए open, high, low, previous day close, आपको सब कुछ दिख जाएगा, सब कुछ देख लेना। 93 लाख का जो वॉल्यूम आज का हुआ है, एवरेज Trading प्राइस 21.43 का है, आपको सब कुछ यहाँ पे दिख जाएगा। ये आपको चेक करना ही करना है। चार्ट देखना तो चार्ट यहाँ से देख सकते हैं, लेकिन मार्केट डेप्थ जो भी आप ETF बाय करते हैं, मैं अभी बता रहा हूँ कैसे होता है, मार्केट डेप्थ देखना ही देखना है। इसको मैं मिनिमाइज कर दिया, अब आता हूँ मैं नीचे, सबसे नीचे आता हूँ मैं, ठीक है। यहाँ पे आ गया मैं और ये निफ्टी डिविडेंड अपॉर्चुनिटी है, इस पे मैं क्लिक करता हूँ। मुझे ये ETF बाय करना है, मैं थोड़ा ड्रैगन ऊपर करता हूँ मैं, आज 4% ये ऊपर है। यहाँ पे देखें 34.97 में आपका सेलर खड़ा है, 34 में जो है आपका बायर है। अभी जो आपका प्राइस चल रहा है 34.97 है। क्या होगा कभी कभी ये जो है इलिक्विड स्टॉक है, मतलब इसमें ना ज़्यादा सेलर है ना ज़्यादा बायर है। आज वॉल्यूम देखिए कितना हुआ है, 44,000 ही वॉल्यूम हुआ है। कभी कभी मान लो 34.97 में मार्केट प्राइस है, सेलर होगा 40 रुपीज़ पे। आप जैसे ही बाई करोगे, आप आप बाई करोगे किससे बाय होगा, सेलर से बाय होगा। बाई कितने पे हो जाएगा, 40 रुपीज़ पे। और जब आप सेल करोगे तो किसको सेल करोगे, बायर को सेल करोगे। कितने पे सेल होगा, 34 रुपीज़ पे। तो आपका जो है बाकी का जो डिफरेंस है वो लॉस हो जाएगा। मार्केट प्राइस कुछ और चल रहा है, आप बाई कुछ और कर लोगे। मैं बताता हूँ, मैंने बाई पे क्लिक किया, मैं मार्केट में बाई करता हूँ, देखना 34.97 पे बाई होगा। 34.97 चल रहा है, कोई दिक्कत की बात नहीं, कॉस्ट टू कॉस्ट प्राइस है। मैंने बाई पे क्लिक किया, क्वांटिटी वन ही रहेगा, प्राइस प्रोडक्ट जो है सीएनसी रहेगा, एमआईएस नहीं देता है ये ETF, सीएनसी लेना है और के टाइप ऑर्डर टाइप मार्केट ही रहेगा। लिमिट में लेना है तो लिमिट में यहाँ पे लगा के आप जो है खुद का प्राइस यहाँ पे आप डाल सकते हैं। खुद का प्राइस जो है यहाँ पे जो भी 34.97 है यहाँ पे अपना खुद का प्राइस जो है डाल सकते हैं आप, ठीक है। वो डालेंगे तो आपका जो है मॉडिफाई हो जाएगा प्राइस आपका, तो वहाँ पे मॉडिफाई कर सकते हैं। लेकिन मुझे बाय करना है आपको मार्केट में, तो मैं क्या करूँगा, मार्केट में ही जो है अप्लाई करूँगा ऑर्डर। तो यहाँ पे मैं मार्केट चूज कर दे रहा हूँ, बाकी कुछ मत करना, थोड़ा थोड़ी नीचे ले आए। यहाँ पे वैरायटी जो है रेगुलर होना चाहिए और वैलिडिटी जो है डे ही होना चाहिए। आईओसी मतलब इमीडिएट ऑर्डर कैंसिल, आप ऑर्डर प्लेस करोगे या तो उसी समय एग्जीक्यूट होगा या कैंसिल हो जाएगा। डे रहना, रेगुलर रखना। यहाँ पे स्वाइप टू बाय पे मैं क्लिक करता हूँ। यहाँ पे एक मैसेज आ रहा है आपको, निफ्टी डिविडेंड अपॉर्चुनिटी जो है इलिक्विड सिक्योरिटी मैंने बोला आपको, जहाँ पे बाई सेल ज़्यादा नहीं होता वो इलिक्विड सिक्योरिटी होता है। You will be able to sell the stocks bought today only on the next trading day, intraday trades are not allowed. तो यहाँ पे आपको मैसेज मिल जाएगा कि जो भी आप स्टॉक बाय करते हो उसको नेक्स्ट डे ही सेल कर सकते हो, इंट्राडे ट्रेड जो है वो अलाउ नहीं है। अगर आपको प्रोसीड करना है तो प्रोसीड कर लें, मैं तो बताने के लिए आपको बता रहा था। अगर आपको लॉन्ग टर्म रखना है तो प्रोसीड कर सकते हैं। मैंने प्रोसीड पे क्लिक किया, यहाँ पे देखें आपका ऑर्डर कंप्लीट हो गया। तो मेरा ऑर्डर जो है यहाँ पे देखें आपको टिक का साइन आ गया होगा, ऑर्डर जो है मेरा कंप्लीट हो गया। तो मेरा जो है वन क्वांटिटी बाय हो गया। अब देखना कहाँ पे है, जाना है ऑर्डर सेक्शन में। यहाँ पे देखिए जो डिविडेंड अपॉर्चुनिटी है मेरा 34.97 पे एग्जीक्यूट हो गया, मतलब ये जो है बाय हो गया। यहाँ पे देखिए सीएनसी दिखा रहा होगा आपको, buy just now CNC, CNC मतलब कैश एंड कैरी। मैं इसको कितने भी टाइम तक होल्ड कर सकता हूँ, इंट्राडे अलाउ नहीं है। तो यहाँ पे बोला गया कि आप सेल नहीं कर सकते। तो फिर जाना है आपको पोर्टफोलियो पे, एक बार पोर्टफोलियो पे चले जाएं आप। होल्डिंग्स में बताया था मैंने आपको, एक ही मेरा होल्डिंग्स है गोल्ड बीज। कल सुबह जो है मेरा जो भी आज मैंने बाय किया निफ्टी डिविडेंड अपॉर्चुनिटी, वो यहाँ पे आपको दिख जाएगा, ठीक है। अभी आता हूँ मैं पोजिशंस में। मैंने क्या बोला था, पोजीशंस में जो भी आप इंट्राडे ट्रेड करते हो वो आपको यहाँ पे दिख जाएगा। तो डिविडेंड अपॉर्चुनिटी ये दिख गया मेरा, ये वन क्वांटिटी बाय किया है। यहाँ पे देखिए 97 पैसे का मेरा लॉस दिख रहा है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, इस पर मैं क्लिक कर रहा हूँ क्योंकि मेरा एलटीपी जो है 34 रुपीज़ है। समझ में आ गया आपका। मेरा लास्ट ट्रेडेड प्राइस 34 रुपीज़ है, मैंने बाई कितने पे कर लिया, 34.97 पे। क्यों बाई कर लिया, क्योंकि जो है यहाँ पे जो है 34.97 पे सेलर था। मार्केट प्राइस कितने पे था, 34 रुपीज़ पे। तो मेरा 97 पैसे का ऑटोमेटिक लॉस हो गया। समझ गए कि आपको जो है डिफरेंस कहाँ दिख रहा है। 97 पैसे मतलब मुझे यहाँ पे देखें 28 पैसे में जो है 83% का मूवमेंट है, तो मतलब मेरा जो है 3% का ऐसे ही लॉस हो गया। तो मैं मार्केट में चल रहा है थर्टी फोर रुपीज़, मैंने बाई किया मार्केट में, मेरा बाई हो गया कितने रुपीज़ पे, 34.97, मतलब 97 पैसे का मेरा लॉस हो गया। अगर मेरा 1000 क्वांटिटी होता है यहाँ पे 970 रुपीज़ का ऑटोमेटिक लॉस हो जाता है। मार्केट प्राइस 34 चल रहा है, मैं, मैंने बाई कर लिया 34.97 पे। इसीलिए मैं जब भी बोलता हूँ आपको, जब भी ऑर्डर प्लेस किया करो, खासकर ऐसे स्टॉक में, मैं वॉच लिस्ट में आता हूँ, आप जो है लिमिट ऑर्डर प्लेस किया करो। क्या करना है, फिर से आना है उसी पे, इस पे क्लिक करो, यहाँ पे देखना, फिर बाई पे क्लिक करना है आपको। सेम मार्केट डेप्थ देखने के बाद यहाँ पे देखो 34 चल रहा है, प्राइस 34.97 में सेलर है। आपको क्या करना है, लिमिट ऑर्डर प्लेस करना है और यहाँ पे क्या कर देना है, जो भी आपका प्राइस होगा, यहाँ पे 34 दिख रहा है ना, यहाँ पे 34 पे आपको ऑर्डर प्लेस करना है। क्या करना है, स्वाइप टू बाय पे, सब कुछ सेम रहेगा, स्वाइप टू बाय पे क्लिक कर देना है। फिर से आपको मैसेज आएगा एरर वाला, ऐसे वाला, कोई दिक्कत की बात नहीं है, प्रोसीड पे आप क्लिक कर दें, आपका ऑर्डर जो है प्लेस हो गया। यहाँ पे देखें ऑर्डर आपका जो है प्लेस हो गया। जाना कहाँ से, फिर से क्लोज कर दें इसको आप, ठीक है। फिर से जाएं आप यहाँ पे ऑर्डर्स पे, ऑर्डर्स पे जाएंगे तो यहाँ पे देखिए पेंडिंग ऑर्डर दिख रहा है। पेंडिंग ऑर्डर में मैंने थर्टी फोर रुपीज़ पे लगाया हुआ है। अगर थर्टी फोर रुपीज़ पे कोई सेलर होगा तो मेरा ऑटोमेटिक बाय हो जाएगा, नहीं तो वो पेंडिंग में रहेगा। थ्री थर्टी के बाद वो कैंसिल हो जाएगा।
नेक्स्ट डे आप फिर से अप्लाई करें। जब आपको सेल करना है तो भी आपको देखना होगा बायर किस कितने प्राइस पे खड़ा है। और मान लो सेल कर रहे हो आप, बायर यहाँ पे मार्केट चल रहा है थर्टी फोर रुपीज़, बायर है थर्टी टू रुपीज़ पे, आपने मार्केट में सेल कर दिया तो थर्टी टू रुपीज़ में जो है आपका जो है ऑर्डर सेल हो जाएगा, दो रुपये का लॉस आपका। तो ये जो है बाइंग एंड सेलिंग में जो डिफरेंस आपको देखना है, ठीक है। ये जो है लॉन्ग टर्म में आपको बेनिफिट कर देगा पैसे आपको सेव करने में। छोटे क्वांटिटी है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, लंबा क्वांटिटी होगा, दस हज़ार क्वांटिटी होगा, बीस हज़ार क्वांटिटी होगा, तो जो है वहाँ पे आपको लॉस ले सकते हो। दोस्तों मान लो आपका थाउजेंड क्वांटिटी आपने मार्केट में प्लेस किया, तो देखो यहाँ पे थर्टी फोर रुपीज़ में वन एट्टी क्वांटिटी है, बाकी क्वांटिटी कितने रुपये जाएगा आपका यहाँ पे thirty three point one two, तो भी ये दोनों मिला के जो वन थाउजेंड क्वांटिटी नहीं हो रहा है, तो ये तीसरा भी क्वांटिटी लेगा थर्टी थ्री पॉइंट वन वन पे, चौथा भी क्वांटिटी लेगा thirty three point one nine zero nine पे, पांचवा भी क्वांटिटी लेगा thirty three point zero eight पे। तो मतलब आपने थाउजेंड क्वांटिटी मार्केट में प्लेस किया, यहाँ पे लिक्विड स्टॉक नहीं है, यहाँ पे जो भी प्राइस अवेलेबल होगा थाउजेंड क्वांटिटी पूरा करने के लिए आपका उतने कम प्राइस पे आपका ऑर्डर जो है सेल कर देगा। तो ये चीज़ का आप ध्यान रखना जब भी आप बाई सेल करते हो। मार्केट डेप्थ तो है, मार्केट डेप्थ ध्यान ही रख लेना क्या है नहीं है। कोशिश करो जो मार्केट में प्राइस चल रहा है उसी प्राइस पे सेलिंग ऑर्डर बाइंग ऑर्डर मैंने बता दिया कैसे लगाना है, वैसे ही ईटीएफ में लगाना है आपको। तो ये हो गया इलिक्विड स्टॉक ईटीएफ का एग्जांपल आपको, लेकिन आप एक्यूमुलेट कर सकते हो लॉन्ग टर्म के लिए। देखा मैंने मार्केट में चल रहा है थर्टी फोर रुपीज़, मैंने बाई किया thirty four point nine seven पे, मेरा थ्री परसेंट का वैसे ही लॉस हो गया। मान लो मेरा तीन लाख का Investment होता, नाइन थाउजेंड रुपीज़ जो है मेरा अभी ऐसे ही लॉस हो जाता। तो ये चीज़ जो है आपको ध्यान में रखनी होगी। अब आते हैं लिक्विड स्टॉक में। बैंक बीज में आया मैं, बैंक बीज को मैंने ऐसे क्लिक किया, जैसे ही मैंने क्लिक किया फिर से आप थोड़ा ऊपर चले आए, यहाँ पे देखें आपको three nought nine point one two, three nought nine, मतलब बारह पैसे का डिफरेंस है। यहाँ पे देखिए वॉल्यूम जो है चार लाख है और वॉल्यूम भी अच्छा खासा हो रहा है, तो मैं यहाँ पे मार्केट में बाई कर सकता हूँ, कोई दिक्कत की बात नहीं है। दस पैसे बारह पैसे का डिफरेंस जो है, नौ पैसे का डिफरेंस जो है चलता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं, लेकिन मैं मार्केट बाई नहीं करूँगा, मैं दिखाता हूँ आपको। सेम करना प्रोसेस आपको, बाई पे जो है बाई ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है बैंक बीज के लिए। यहाँ पे देखिए क्वान्टिटी वन आ गया, लिमिट ऑर्डर है थ्री नॉट नाइन है, यहाँ पे सब कुछ सेम ही रहेगा। स्वाइप टू बाई पे आप क्लिक कर दें, सेम बाई करना है आपको। ऑर्डर प्लेस हो गया है, थ्री नॉट नाइन पे कोई बायर अवेलेबल होगा तो बाय हो जाएगा, नहीं तो यहाँ फिर से आना ऑर्डर्स पे आपको जाना है। ऑर्डर्स पे जाएंगे, यहाँ पे देखिए बाई के लिए पेंडिंग में है, थ्री नॉट नाइन पे कोई बाय आएगा ऑटोमेटिक बाय हो जाएगा। अगर आपको मार्केट में बाय करना है, देखिए मेरा बाय हो गया, यहाँ पे था कोई सेलर मिल गया मेरा, मुझे ऑटोमेटिक बाय हो गया। यहाँ पे जाना, एग्जीक्यूटर पे जाना है, यहाँ पे देखिए लिमिट ऑर्डर प्लेस किया था मैंने, वो कंप्लीट हो गया, मतलब कोई सेलर जो है थ्री नॉट नाइन पे मुझे सेल कर दिया। यही जो है लिमिट ऑर्डर का बेनिफिट है। अब जाता हूँ मैं पोर्टफोलियो पे, ठीक है, पोर्टफोलियो पे गया, होल्डिंग यहाँ पे दिख रहा है आपको, पोजीशंस में दो आ जाएंगे आपको, यहाँ पे रिफ्रेश कर दें, देखिए पोजीशंस में दो आ गया आपका, जो बैंक बीज है उसमें आपको जो भी प्रॉफिट एंड लॉस होगा वो दिख जाएगा। यहाँ पे देखिए थ्री नॉट नाइन पे ही बाई हुआ है आपका। तो हमेशा जो है ईटीएफ बाई सेल करते हैं तो लिमिट में ही सेल, सेल करें, जो भी सेलर अवेलेबल होगा ऑटोमेटिक आपको जो है आपका बाय हो जाएगा, और कोई बायर अवेलेबल है तो ऑटोमेटिक आपका सेल हो जाएगा, लेकिन लिमिट ऑर्डर जो है होना चाहिए आपका। और ये दोनों ईटीएफ जो है कल मेरे होल्डिंग्स में चला आएगा, आज तो नहीं आएगा, कल मेरे होल्डिंग्स में चला आएगा। और घबराएंगे नहीं, यहाँ प्रॉफिट एंड लॉस जो हो रहा है आपका उसको कोई दिक्कत की चिंता की बात नहीं है, उसको आपको स्क्वायर ऑफ नहीं करना, ठीक है, छोड़ देंगे, लॉन्ग टर्म के लिए तो बस लेके छोड़ दें। अगर मैं होल्डिंग से स्टॉक सेल भी करता हूँ यहाँ पे, मान लो ये गोल्ड ईटीएफ है, मैंने सेल कर दिया तो पोजीशन में मेरा माइनस दिखाई देगा, तो मुझे घबराने की बात नहीं है, आपको घबराने की बात नहीं है, आपने सेल कर दिया छोड़ दो। इसका सेटलमेंट होता है रात को, इसीलिए आपको माइनस प्लस दिखता है यहाँ पे, तो इसको इस, इससे आपको कोई मतलब नहीं है, ये इसका पैसा ना आपको ऐड होने वाला है, इसका पैसा ना आपको फंड से डिडक्ट होने वाला है, जब तक आप इसको स्क्वायर ऑफ नहीं करते हो। स्क्वायर ऑफ मतलब मैंने बाई किया तो सेल कर दूं, और मैंने सेल किया तो बाई कर दूं, तो ये ऐसे ही दिखता रहेगा आपको। इसको छोड़ दें, लिंक से मैंने सेल किया है, पोजीशंस में मेरा माइनस दिखेगा, मैं छोड़ दूंगा। रात को जो भी प्रॉफिट एंड लॉस हुआ होगा मेरा, जो भी जिस प्राइस में मैंने बाई किया होगा, जिस प्राइस में सेल किया होगा, उसका डिफरेंस मेरा फंड में ऐड हो जाएगा प्रॉफिट टी प्लस टू डेज में, और जो भी पैसे हैं वो कल चले आएंगे, जो भी कटकुट के आएगा ब्रोकरेज गवर्नमेंट टैक्स, उसके बाद जो है वो मेरे फंड्स में कल दिखने लगेगा। तो बस यही कॉन्सेप्ट था। तो यही मैं आपको बताने वाला था कि जब भी आप ईटीएफ बाई करते हैं ध्यान से बाई करें, जो मैंने गलती किया है वो गलती नहीं करेंगे, ध्यान से। एक और सवाल आपका आएगा, सर आपने जो बाई किया था वो बोला था कल सेल करना है, क्या मैं आज सेल कर सकता हूँ? देख लेते हैं, कोशिश करने में क्या आता है। यहाँ पे मैंने क्लिक किया, यहाँ पे मैंने एग्जिट ऑप्शन आ रहा है, एग्जिट पे एग्जिट पे क्लिक किया, देखिए यहाँ पे आपको वन क्वांटिटी थर्टी फोर पे सीएनसी मार्केट रेगुलर, मैंने यहाँ पे डे पे जो है स्वाइप टू सेल पे क्लिक किया। देखिए यहाँ पे आपको आ रहा है फिर से वो ऑप्शन आ रहा है this this securities in illiquid stocks, ठीक है। तो मैंने प्रोसीड पे क्लिक किया, यहाँ पे देखें आपका कंप्लीट हो गया। तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, मैसेज से घबराने की डर डरने की बात नहीं है आपको, मैसेज वैसे ही दिखाता है। मैंने बाई किया था आज इंटरडे में सेल कर दिया, तो यहाँ पे देखें मेरा क्वांटिटी जीरो हो गया, तो यहाँ पे जो है मेरा लॉस बुक हो गया 97 पैसे का, तो मैं यहाँ पे आपको प्रॉफिट एंड लॉस में 97 पैसे लॉस बुक हो गया। तो घबराने की बात नहीं है आपको, जो भी करना हो करके देख लें एक बार, ज़्यादा कितना लॉस होगा आपका, वन क्वांटिटी टू क्वांटिटी में आपको करना है तो करके देख लें, उससे ज़्यादा आपको क्वांटिटी डालना है तो एक बार पहले ट्राई कर लें, उसके बाद पैसे आप डाल दें। देखिए मैसेज आया हुआ था आपको, मैसेज में आप बोला गया था कि कल जो इसको आप आज सेल नहीं कर सकते कल सेल कर सकते हो, लेकिन मैंने सेल किया, हो गया। अब एक चीज़ और दिखाता हूँ आपको, मैं गया ऑर्डर सेक्शन पे, यहाँ पे आपका सेल हो गया, मतलब यहाँ पे एग्जीक्यूटेड ऑर्डर सब कुछ दिख गया है, पेंडिंग ऑर्डर मेरा एक, एक बच रहा है यहाँ पे, वही मैं बताऊंगा आपको। एग्जीक्यूटेड ऑर्डर जो है मेरा हो गया है। अब आना है मुझे, मैंने बता दिया पोर्टफोलियो पे आना है, पोजीशन पे आना है, यहाँ पे देखें जीरो हो गया, नाइन्टी सेवन पैसे का लॉस कंप्लीट हो गया मेरा, ठीक है। अब ऑर्डर्स पे चले आए, मैं दिखाने वाला था कि आपको, देखो यहाँ पे जो मेरा सेल हुआ है थर्टी फोर रुपीज़ पे, मतलब बायर जिस प्राइस पे अवेलेबल था उसी प्राइस पे मेरा सेल होगा। तो ये चीज़ हमेशा ध्यान रखना मार्केट में जब भी सेल करते हो। पेंडिंग ऑर्डर को सर कैंसिल कैसे करते हैं और मॉडिफाई कैसे करते हैं, क्लिक किया, इस पर आप क्लिक कर दें, जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए मॉडिफाई है, कैंसिल है, कैंसिल करना हो कैंसिल कर सकते हैं, मॉडिफाई करना हो मॉडिफाई कर सकते हैं। मैं मैं फिर से गया वॉच लिस्ट पे, करेक्ट, फिर से आ गया मैं नीचे, सबसे नीचे आ गया डिविडेंड अपॉर्चुनिटी वाले में, यहाँ पे मैंने यहाँ पे क्लिक किया, करेक्ट, फिर से मैं ऊपर गया, यहाँ पे देखिए चल रहा कितना रेट 34, सेलर कितने पे है 34.97। मैं बाई करता हूँ, किससे बाई करूंगा, सेलर से बाई करूंगा। मैं सेल करूंगा किसको सेल करूंगा, बायर को सेल करूंगा। तो मेरा देखना फिर से मैं मार्केट में बाई कर रहा हूँ, 34.97 पे ही बाय होगा। तो मैं इसको बैक कर रहा हूँ, फिर से जा रहा हूँ मैं ऑर्डर्स पे, आपको मॉडिफाई कर बता दे रहा हूँ कैसे करना है। पेंडिंग ऑर्डर में गए, इस पर वो क्लिक करना है, कैंसिल करना है तो कैंसिल यहाँ पे क्लिक करें और इसको येस कर दें तो कैंसिल हो जाएगा। मुझे नो करना है और मुझे मॉडिफाई करना है, मॉडिफाई करके बता रहा हूँ मैं। मॉडिफाई पे क्लिक किया, क्वांटिटी वन, प्राइस ये, लिमिट मार्केट में मुझे लेना है, मार्केट में मैंने ले लिया है यहाँ पे और स्वाइप टू बाय पे मैंने क्लिक किया। यहाँ पे देखो ऑर्डर कंप्लीट हो गया मेरा, कंप्लीट हो गया मेरा ऑर्डर। अब देखिए देखो ऑर्डर सबमिटेड हो गया, कंप्लीट हो गया मेरा। पेंडिंग में जीरो, एग्जीक्यूटर में चार आ गया, इस पर क्लिक करना है आपको। यहाँ पे देखें ninety four thirty four point nine seven पे मेरा फिर से बाय हो गया। समझ गए गलती कहाँ करते हैं आप सब, अगर लॉस होता है तो आपको ये चीज़ बहुत ध्यान रखनी है। अब जाना है फिर से कहाँ जाना है, मुझे पोर्टफोलियो में जाना है। पोर्टफोलियो में गया, यहाँ पे देखिए मेरा लॉस जो हो गया वो वन रुपीज़ सेवनटीन पैसे का हो गया, वन क्वान्टिटी नाइन्टी सेवन पे फिर से आ गया मेरा नाइन्टी सेवन पैसे का लॉस। आपको जो है मार्केट डेप्थ बहुत देखना जरूरी है, बस यही था। और जो मैं आपके बोलते हैं सर कौन सा ईटीएफ बेस्ट है, तो ये दोनों तो डेट फंड हो गया। डेट फंड में अगर आपको समझ में नहीं आता तो एंट्री मत करेंगे, मैं बोल रहा हूँ इसका भी प्राइस ऊपर नीचे होगा, इंटरेस्ट रेट फ्लक्चुएट होगा, इसका भी प्राइस ऊपर नीचे होगा। मैच्योरिटी तक होल्ड करते हो आपको जो भी इंटरेस्ट प्रॉमिस किया गया वो मिल जाएगा। सीपीएसई ईटीएफ ट्रैक करना, जब भी नीचे आए एक्यूमुलेट कर लेना। भारत 22 ईटीएफ जो है वो भी ट्रैक करना, जब भी नीचे आए वो एक्यूमुलेट कर लेना। सेंसेक्स अभी छोड़ दें आप, ये 150 छोड़ दें, ये मिड कैप ईटीएफ हो गया। लेकिन मिड कैप ईटीएफ जो है अगर आपको मिड कैप इंडेक्स फंड में इन्वेस्ट करना है तो इसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हैं एन ईटीएफ मिड 150, किसी में सर्च करेंगे मिल जाएगा ये। लेकिन आपको यहाँ पे मार्केट डेप्थ देखना होगा कि आपका जो है बायर एंड सेलर जो है अवेलेबल है कि नहीं। 79 78 मतलब जो है थोड़ा बहुत डिफरेंस है, तो ध्यान से देखना, लिमिट मॉडल लगाना। लेकिन आप इसको एक्यूमुलेट कर सकते हो मिड कैप इंडेक्स फंड को। Nifty IT ETF all time favourite है, इसको एक्यूमुलेट करते रहें। इंफ्रा बीज में जो है फिर से बोलता हूँ, इंफ्रास्ट्रक्चर में पैसे लगाने हैं आपको तो इसमें लगा सकते हो आप, इस पर क्लिक करो इंफ्रा बीज पे। फिर से मैं बोलता हूँ बाय एंड सेल, यहाँ पे बायर एंड सेलर में डिफरेंस देख लेना 81 79, यहाँ पे ऑलमोस्ट थ्री रुपीज़ का डिफरेंस है एट्टी टू सेवेंटी नाइन, मतलब आपको वन परसेंट का बाइंग में वन परसेंट का सेलिंग में लॉस होगा टू परसेंट को, तो वो ध्यान रख लेना आप। लिमिट ऑर्डर लगा देना, मार्केट में कितना चल रहा है three eighty two point nine six, तो three eighty two point nine six में लगा देना आपका, आपका जो है हो जाएगा। यहाँ पे देखिए three eighty one point nine five चल रहा है, तो उसके हिसाब से जो है देख लेना अपना, जो हमेशा इलिक्विड स्टॉक में जो है आप लिमिट में ही ऑर्डर लगाओ, वही आपके लिए बेनिफिट रहेगा। जूनियर बीज ऑल टाइम फेवरेट है, इन्वेस्ट कर सकते हो। पीएसयू बैंक भी अगर आपको पीएनबी केनरा बैंक से में इन्वेस्ट करना है, उससे अच्छा पीएसयू बैंक बीज ले लें या एसबीआई, सब है इसमें, पीएसयू बैंक बीज ही ले लें। लॉन्ग टर्म के लिए लेंगे दोस्तों, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ आप आज लोगे कल प्रॉफिट हो जाएगा, ऐसा मेरे पास फार्मूला नहीं है। लॉन्ग टर्म में आप लेते रहते हो, एसआईपी मोड में लेते रहते हो, तो आपको बहुत बेनिफिट कर जाएगा, वो लॉन्ग टर्म में आपको बहुत पैसे बना के दे सकता है। सरिया बीज जो मुस्लिम है, जिनको ये मानते हैं, अपने धर्म को मानते हैं, अच्छे से मानते हैं, फॉलो करते हैं, उनके लिए ये अच्छा है। नहीं तो अगर वो मान लो वो इन्वेस्ट करते हैं कहीं और, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। जो मतलब चाहते हैं कि मतलब ये स्टॉक में मैं नहीं डालूं अपने धर्म के हिसाब से और मुझे ऐसा कुछ प्लेटफॉर्म मिल जाए जहाँ पे मैं इन्वेस्ट कर सकता हूँ लॉन्ग टर्म के लिए, जो सिगरेट ना बनाती हो, दारू ना बनाती हो, तो ये सरिया बीज जो है आपके लिए बहुत ही अच्छा है। फिर से बोल रहा हूँ, मार्केट डेप्थ देख लेना। गोल्ड बीज गोल्ड ईटीएफ है, इन्वेस्ट करो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। बैंक बीज बैंक निफ्टी का ईटीएफ है, इन्वेस्ट करो लॉन्ग टर्म के लिए, एसआईपी मोड में अच्छा है। निफ्टी बीज निफ्टी फिफ्टी का इंडेक्स फंड है, इन्वेस्ट करो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। निफ्टी हंड्रेड बहुत ही अच्छा स्टॉक है, निफ्टी हंड्रेड में टॉप हंड्रेड के निफ्टी के स्टॉक आएंगे, वो भी आप एक्यूमुलेट कर सकते हो लॉन्ग टर्म के लिए, बहुत ही अच्छा है। कंज्यूमर आपका जो है निफ्टी कंज्यूमर जो है वो आप देख लेना, जो भी कंज्यूमर सेक्टर में इन्वेस्ट करना चाहते हैं वो उनके लिए ये ईटीएफ अच्छा है। लेकिन फिर से बोलता हूँ, जो भी आपको मान लो वन लाख क्वांटिटी लेना हो तो वन लाख क्वांटिटी जो भी प्राइस चल रहा होगा उसका लिमिट ऑर्डर पे लगा देना, मार्केट में कभी भूल के मत लगाना। और जो भी इनको भी डिविडेंड अपॉर्चुनिटी चाहिए, डिविडेंड चाहिए स्टॉक से, वो जो है इसमें ले सकते हैं। ग्रोथ अच्छा स्टॉक है, अच्छे ग्रोथ स्टॉक में डालते हैं वो सब, तो आप इसमें जो है अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें इसमें भी लिमिट ऑर्डर। तो बस यही था, तो बस यही था। आपसे मैंने पूछा हुआ था कि कैसे इन्वेस्ट करना है ईटीएफ फंड में, कैसे क्या है नहीं है, समझ गए, मैंने बता दिया आपको। जो भी आप सेल करते हैं प्रॉफिट, प्रॉफिट आपका टी प्लस टू डेज में आएगा। जो भी आप होल्डिंग स्टॉक सेल करते हैं उसका पैसा जो है आपको आएगा एट्टी परसेंट तो सेम डे चलाएगा, ट्वेंटी परसेंट ब्लॉक रहेगा, ट्वेंटी परसेंट आपका Zerodha में नेक्स्ट डे चलाएगा। Upstox वाला नहीं देता सेम डे पैसा, आपको नेक्स्ट डे आएगा। Angel Broking वाला आपसे पैसे मांगता है मार्जिन अमाउंट, तो ध्यान ध्यान में देख लेना। मेरे हिसाब से Zerodha जो है बेस्ट है सब कुछ करने के लिए। Zerodha ओपन करवा लो आप, वो जो है सबसे अच्छा रहेगा। ईजी प्लेटफॉर्म है, ईजी टू नो है, आराम से आप सब कुछ कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे जो वॉच लिस्ट फोर है, इसमें आपका बॉन्ड फंड है, ई इसका भारत बॉन्ड फंड है, वो भी इन्वेस्ट कर सकते हो। मैंने बोला इंटरेस्ट रेट फ्लक्चुएट करेगा, इसका प्राइस फ्लक्चुएट करेगा, डरना मत बॉन्ड फंड में। अगर आपको नॉलेज नहीं है तो आपको जो है कोई भी कुछ बोल के सेल करवा देगा लॉस में, लेकिन जो इंटरेस्ट आपको बोला गया है at the end of the tenure आपको उतना मिल जाएगा। ये थोड़े टाइम के लिए फ्लक्चुएट होगा। अगर आपको नॉलेज नहीं है तो इन्वेस्ट मत करें, नॉलेज है तो करें, नहीं तो अगर नॉलेज नहीं है, मान लो ये थोड़ा इंटरेस्ट रेट यहाँ से दो परसेंट ऊपर चला गया अगले दो साल में, तो इसका बॉन्ड फंड का जो प्राइस है वो बहुत नीचे आ सकता है, तो आपको जो घबरा जाओगे, एक करोड़ का Investment है, दो तीन दस लाख का लॉस दिखेगा आपको, आप बोलोगे घबरा जाओगे। लेकिन ऐसा नहीं है, जो सिक्स परसेंट या सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट का आपको रिटर्न बोला गया है, आप होल्ड करते हो ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव तक तो उतना आपको मिल जाएगा। तो धीरे धीरे जो है इसका प्राइस बढ़ जाएगा, उसकी आप चिंता मत करें। नॉलेज नहीं है तो आप किसी के बहकावे में मत आएंगे, कोई कुछ भी बोलेगा सेल करने के लिए सेल मत करें, होल्ड करें, एट टिल मैच्योरिटी आपको जो है बेनिफिट मिल जाएगा। ये बॉन्ड फंड था, ये इक्विटी फंड था, इसमें आप करते रहें। मैंने बता दिया फंडामेंटल स्टॉक कैसे सेलेक्ट करना है, लास्ट वाले वीडियोस में मैंने बना, बनाया हुआ है इंडेक्स फंड के बारे में वीडियो, जाके आप देख लें वहाँ पे कैसे सेलेक्ट करते हैं, आपको पता चल जाएगा, ठीक है। कुछ भी क्वेरी हो एट पी एम लाइव आता हूँ, आप पूछ लेना वहाँ पे, हो सकता है तो मैं आपको गाइड कर दूंगा। और यहाँ पे देख लें दोस्तों, आपका जो अवेलेबल कैश दिख रहा है, मैंने मेरा मेरा था इलेवन हंड्रेड रुपीज़, यहाँ पे जो थ्री फोर्टी फोर दिख रहा है, नाइन्टी फोर, आपने जो मैंने लिया हुआ है बैंक बीज और वो डिविडेंड अपॉर्चुनिटी उसका दिख रहा है। अगर यूज्ड मार्जिन माइनस दिखे तो समझ लेना आपने कुछ सेल किया हुआ है, और यूज्ड मार्जिन प्लस दिखे तो आप समझ लेना कोई बाइक कुछ बाई किया हुआ है। अगर आपको अगर आजकल तो प्रॉफिट दिखाते नहीं है, जो भी प्रॉफिट होगा आपका वहाँ पे यूज्ड मार्जिन जो है माइनस दिखाएगा। तो अगर आपने प्रॉफिट किया है या स्टॉक सेल किया है तो यहाँ पे यूज्ड मार्जिन माइनस दिखाएगा, अगर आपने कोई लॉस किया है या बाई किया है तो यहाँ पे यूज्ड मार्जिन प्लस दिखाएगा।
तो दोस्तों बस यही था, कुछ भी क्वेरी हो आप मुझे कांटेक्ट कर लें, मैं आपको गाइड कर दूंगा। टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, फेसबुक पे फॉलो कर लें Learning Mirror. कुछ भी सवाल हो एट पी एम लाइव में आकर पूछ सकते हैं। मैं आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया तो कृपया लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और शेयर कर दें, और हमारे साथ ऐसे ही बने रहें नए नए वीडियोज़ के लिए। धन्यवाद दोस्तों।